इस्राइल और लेबनान का संगर्ष आए दिन नया मोड ले रहा है हिजबुल्ला लगातार उत्री इस्राइल पर आग बरस रहा है कभी ड्रोन तो कभी रोकेट अटैक से इस्राइली ठिकानों में जम कर तवाई जारी है हिजबुल्ला ने अपने हमलों से साफ संदेश दिया है कि वह इस्राइल के खिलाफ बड़े और लंबे युद के लिए भी तैयार है उत्री इस्राइल का हर कोना लड़ाकों के हमलों से दहल रहा है हालाकि इस्राइल भी करारा जवाब देते हुए हिजबुल्ला को सीधी चुनोती दे रहा है हमास के साथ जहां गाजा में इस्राइली सेना भिड़ रही है वहीं इस्राइल लेबनान बॉर्डर में भी जंग का एक और मोचा खुला हुआ है इस कड़ी में हिजबुल्ला ने बताया कि 19 अगस साल 2024 को उसके रड़ाकों ने यारा और सेंट जीन के इस्राइली सेने टिकानों पर हवाई हमला किया है एक साथ कई ड्रोनों के जुंड के जरिये हमला कर इस्राइली असेंबली पोइंट्स को निशाना बनाया गया इस दोरान समू ने बड़ी संख्या में इस्राइली सेनिकों के नुकसान का दावा किया है हिजबुल्ला ने अपने ताजा बियान में बताया कि 11 मिलिटरी बेस पर इस्राइली बलो की 300 वी टेरिटोरियल ब्रिगरेट के मुख्याले को बड़ी हानी पोची है वहीं सेन्ट जीन बेस में इस्राइली सेना की उतरी कमान का लोजिस्टिक बेस था वहाँ भी लड़ाकों ने चोट पहुचाने का दावा किया है समू ने इस बात पर जोर दिया कि ये हमला दक्षनी शहर टायर के पास कदमोस इलाके में एक इस्राइली उप्रेशन के पर्थिशोद में था ड्रोन हमले के लावा हिजगुला ने इस्राइली जारिट बेरेक और पास के असेमली पॉइंट पर रोकेट और तोप खाने से हमला किया बेरेक के कुछ हिस्सों को दबा कर दिया गया जिससे उसमें आग लग गई समू ने बताया कि ये उप्रेशन दक्षिनी लेबनानी गाओं खास तोड से बटोली शेयर पर इस्राइली हमलों के जवाब में था लेबनानी परतिरोत के घातक ड्रोन ने पश्मी अल जलील में बनाये गए नए इस्राइली मिलिटरी साइट को भी निशाने पर लिया इस्राइली अकबार हेट शोट हमोट ने इलाके में एक सैनिक की मोट की पुष्टी की साथ इछे गायलों की भी जानकारी दी इस्राइली मीडिया ने कहा कि यारा पर हमला एक गंबीर घटना थी इस्राइली मारी वखबार ने नहारी एलाके को निशाना बनाने वाले रोकेट बेराज को असामान ने बताया एक इस्राइली मीडिया आउटलेट ने कहा कि उत्री गबजे वाले फिलिस्तिन पर बंबारे कर इस्बुल्ला गुस्से में जाग उठा वहीं इस्बुल्ला के रोकेटों से इस्राइल की उत्री बस्तियों को वे मेरपुर नुकसान का खुलासा किया है जो उन इलाकों में बसने वाले इस्राइलियों में डर और दैशत को जागर करता है इस बिच हिज्बुल्ला समुने दावा किया कि उसके लड़ाकों ने इस्राइली फोच के दक्षनी लेबनान में गुस्पैट को रोका है माना जा रहा है कि इसराइल लेबनान में बड़े हमले को इंजाम देने की फिराक में था हिजबुला लड़ाकों ने कड़ी निक्रानी रखते हुए इसराइली बलो के एक समू पर गोला बारी की साथ ही रोकेटों से भी बोच्छार की बताया जाता है कि इस्राइली सैनिक हदाव एता फॉरेस्ट एरिया से लेबनान में घुस्पैट करने की कोशिश कर रहे थे परतिरोध समू ने कहा कि हमले में इस्राइली फोज हता हतुई आकिर का सैनिकों को पीछे अटने के लिए मजबूर होना पड़ा इस्राइली बलों की गुस्पैट से गुस्साए हिजबुला समू ने उत्री फ्रेंट पर भीशन हमलों को उन्जाम दिया लेबनानी परतिरोध ने तोप खाने के गोले से कबजे वाले शीबा फार्म में इस्राइली फोज के जबदीन बेरकों को निशाना बनाया हिजबुला ने मिसाइलों से रामिम बेस को निशाना बनाने का भी दावा कर इस्राइल को बड़ा जटका दिया इस्राइली मीडिया आउटलेट ने दावा किया कि हिजबुला वास्तव में हमला करेगा वैकेवल उचित समय का इंतजार कर रहा है गाजा में इस्राइलियों का भाग गे और बसने वालों की उन बस्तियों में लोटने की इच्छा जिने उन्हें छोड़ने के लिए मजबूर किया गया था इस्राइल के लिए आ निशितता के हालात में लंबे समय तक इंदजार करने से चिंता बड़ी है इरान या हिजबुला की जवाबी कारेवाई मिसाइल और ड्रोन हमलों तक सीमित नहीं हो सकती है इसमें मंत्रियों, नैसेट सदस्यों, वरिष्ट सैन्यदिकारियों और मुसाद की हत्या भी शामिल हो सकती है ऐसे में देखना काफी एहम रहेगा कि हिजबुला और इसराइल के बीच की तनातनी का दोर आने वाले समय में क्या नया रुख लेता है क्या ये बड़े यूज से पहले का मात्र नमूना है या फिर दोनों पक्षमेज एक दूसरे के खिलाफ हवाई हमला कर तनाव बरे महोल को बरकरार रख दें